हम सभी लोगों ने अलग-अलग किस्मों की सफेद चावल को खाने की जरूर कोशिश की होगी लेकिन आपने कितनी बार एक कटवरा काला चावल खाने के बारे में सूचा है ये उपेंद्र राभा है जो पश्चिमी असम के गोलपारा जिले के किसान है ये असम में काले चावल के खेती के परंपरा की अगवाई कर रहे हैं इन्हें इनकी नवीन तकनिकों के लिए भी जाना जाता है उपेंद्र को वर्ष 2011 में क्रिशी विज्ञान केंद्र से एक किलो काले चावल का बीज मिला इससे उन्होंने पहले साल 150 ग्राम धानूप जाया इसके अगले साल 48 किलो चावल पैदा किया और अब वह करीब 800 एकर जमीन में काले चावल की खेती करते हैं अब ब्लेक्रेस आपर, अब शाललेन, शालोर अबोल यह में बहुत किनी बुस्तर बनावाँसे पुठो में तुद्णू केंदर हो मिला जिर्ष एक किईज बनावाँसे अर ईक एक केखिन अमें पधमें पड़ोखनी बिलाकोट आमी उलेज शिलो बूरे चावल की तुल्ना में काले चावल में अधिक पोशन मूल्य होता है यह अन्य चावल की तुल्ना में उच्चितम एंटी ओक्सिडेंट और प्रोटीन देता है और वजन कम करने में भी साहता करता है यह अधिक रेश्यदार है और कुछ प्रकार की कैंसर से भी बचाने में मदद करता है मदूमे की रोगियों के लिए भी अनुशनसित है काले चावल को प्राचीन चीन में स्वाद से भरपूर और उच्च पोशक तत्वों से भरे होने के कारण एक राजिसी गौरव माना जाता था और केवल शाही परिवार ही इसका सेवन करता था इस चावल को अलग से नाम दिया गया है जिसे उपेंद्र राइस कहा जाता है उपेंद्र सफलता पूर्वक गेम चेंजर बने हैं और कहीं स्थानी किसानों के लिए प्रेरणा श्रोध भी बने हुए हैं उनकी कहानी भारत के अन्य हिस्सों और दुनिया के अन्य हिस्से की किसानों को प्रोचसाहिद कर सकती हैं बिरो रिपोर्ट एटीवी भारत 2400 खंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें एटीवी भारत है